इसके बाद हम लोग प्रिस्नामली 16.3 का ही प्रिस्निक रमांग 14 ले रहे हैं जिसमें दिया है आक्रती 16.42 में यदी रेखाएं PQ और RS बिंदू T पर इस प्रकार प्रतिचेत करती हैं कि कौण PRT बराबर 40 अंस कौण PRT बराबर 95 अंस और कौण TSQ बराबर 75 अंस है तो कौण SQT ग्याद कीजिए तो इस तरीके से ये क्वेशन दिया गया है तो चलिए इसमें ये आक्रती भी आपको दी गई है तो इस आक्रती को भी आप द्यान से देख लीजिए तो इस आक्रती में हमें इसको question के अनुसार समझना है आक्रती 6.42 में जदी रेखा है PQ और RS बिंदू T पर प्रतिचेत करती है ध्यान से देखिए ये एक रेखा है PQ ये आपको देख रही है PQ दूसरी रेखा है R और S दूसरी रेखा क्या है RS पहली रेखा PQ है दूसरी रेखा RS है और ये बिंदू T पर प्रतिचेत करती है और पढ़ लेते है question को साथी साथ दिया गया है कौण PRT बराबर 40 अंस तो कौण PRT PRT देखिए बीच में R आया है की नहीं PRT तो ये कितना है 40 अंस साथी साथ RPT कितना दिया गया है 95 तो यहाँ पर देख लेते हैं 95 RPT दिया गया है साथी साथ TSQ कितना दिया गया है 75 तो TSQ ये दिया गया है 75 TSQ ये दिया गया है 75 तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा अब आपको देखना है कि कौन सा कौन ग्याद करने के लिए कहा गया है तो देख लेते हैं तो कौन S, Q, T ग्याद करना है S, Q, T देख लेते हैं कहा है S, Q, T ये वाला एंगल ये जो बना हुगा है ये हमें ग्याद करना है तो इसको ग्याद करने के लिए आपको process देख लेनी है सबसे पहले आपको क्या करना है फिर हम लोग detail में करेंगे तो बहुत ही simple है पहले इसको समझ लेते हैं अगर हम ध्यान से देखें तो PRT ये जो एक तिर्भुज आपको दिख रहा होगा PRT तो PRT जब तिर्भुज है और जब ये बाला आइंगल पता तो इस तरीके से आपको ये करना है चलिए detail में कर लेते हैं सबसे पहले जो दिया है उसको लिख लेते हैं तो हल और दिया है जो दिया गया है उसको लिख लेते है यहां पर देखते हैं कि कोड दिया गया है कोड P, R, T बराबर 40 संस कोड P, R, T बराबर दिया गया है 40 संस और कोड R, P, T बराबर दिया गया है 95 अंस और इसके साथ एक कॉन और दिया गया है कॉन टी एस क्यू बरावर 75 डिग्री चलिए अब ग्याद करना है ये वाला तो आपको हेडिंग डाल देनी है ग्याद करना है तो जो ग्याद करना है उसको लिख लेते हैं ग्याद करना है कॉन एस क्यू टी बरावर ग्याद करना है इसके बाद हम लोग उपपती ले लेंगे उपपती तो इसमने हम लिखेंगे हमारा चित्र सामने है तो उसे साब से करेंगे अब हम इसमें चूकी आर पी टी एक तिर भुजे तो हम लेखेंगे चित्रा नुसार चित्रा नुसार के बाद लेखना है चूकी आर पी आर टी एक तिर भुजे पी आर टी एक तिर भुजे जब P, R, T एक तिरवोज है तो फिर क्या होगा तो इसलिए कौन P प्लस कौन R प्लस कौन T ये क्या हो जाएगा दोनों एक सबस्सी तीनों के तीनों तो हम इनको फॉल फॉर्म में लिखेंगे सबसे पहले P को लिखना है तो कैसे लिखेंगे R, P, T तो कौन R, P, T प्लस अब हमें इसको लिखना है R को तो कैसे लिखेंगे P, R, T जिस भी कौन को बताना है उसको बीच में लिखना है तो कौन P, R, T आ गया R बीच में तो कौन P, R, T प्लस अब इसको लिखना है T को तो कैसे लिखेंगे R, T, P बराबर कितना होगा 180 अब आपको ध्यान से देखते जाना है RPT कितना है 95 तो यहां कितना लिखोगी आप 95 कौन PRT कितना है 40 तो यहां कितना लिखे दोगे 40 अंस प्लस कौन RTP यह तो हमें ग्याद करना है तो इसको जियों काते हो कौन RTP बराबर 180 चलिए इसको solve कर लेते हैं तो यहां पर यह हम देखें 95 और 40 जोड़ लेते हैं तो यहां पर 5 और 135 टोटल प्लस कौन RTP बराबर आजाएगा 180 अंस 135 का इस तरफ पक्छांतर कर देंगे तो यहां बचेगा केवल कौन RTP कौन RTP बराबर 180 अंस माइनस 135 अंस तो कौन RTP बराबर 180 में से 135 चले जाएंगे तो 45 अंस आ जाएगा तो यह RTP अब हम चित्र में देख लेते हैं हमारा जो है यह 45 अंस आ चुका है यह 45 है तो सीरसा विमुक्ष से यह भी कितना होना चाहिए 45 क्योंकि जब दो रेखाएं आपस में प्रतिछेट करती है तो उनकी आमने सामने के कौन बराबर होते हैं जन्हें सीरसा विमुक्ष कौन कहती है तो 45 तो आपको लिखना है चुकी फिर से एक बार चुकी चुकी PQ और RT जो है प्रतिछेत करती है तो आपको लिखना है चुकी PQ और RS T पर प्रतिछेत करती है जब T पर परतिछे करती हैं तो फिर उनके सीर्षावे में कौन बराबर होंगे इसलिए कौन P T R या इस तरीके से भी लिख सकते हैं R T P जैसा कि हमने पहले लिखा हुआ है तो R T P ही लिख देते हैं R T P बराबर होगा R T P जो 45 है किस के बराबर होगा Q T S चलिए लिख लेते हैं कौन Q T S बराबर कितना होगा यह 45 कोश्टक में आप पूल लख देना है चू की सीरसावी मुख कौन है सीज सावी मुख कौन है तो यहाँ पे आपको यही लग देना है अब जब यह 45 हंस है तो आप यहाँ देख सकते हैं कि अप सीज सावी मुख से यह भी 45 हो गया यह 75 है तो यह अपने आप मिल जाएगा तो फिर लिखना है चित्र से TQR एक तरवोजे देख सकते हैं आप TQS TQS ही क्या है तरवोजे तो चलिए लिख लेते हैं चित्र से TQR एक तरवोजे तो तरवोजे है तो फिर इसे सावसे तरवोजे के तीनों कोणों का यह कितना होता है 180 तो चलिए अब हम यहाँ लिख लेते हैं तरवोज S T Q S T Q तो यह वाला एंगल बता रहे हैं हम लोग फिर लेखेंगे S T S Q तो यह वाला हो जाएगा चलिए के करके कोई भी पहले लेख सकते हैं तो हम लेख रहे हैं सबसे पहले यह वाला एंगल कौण S T Q कौण S T Q प्लस अब यह वाला लिख लेते हैं यह वाला T Q S कौण T Q S प्लस अब लिख लेते हैं यह वाला Q S T कौण Q S T यह कितना है टोटल 180 अब इनके मान रख देते हैं S T Q कितना है S T Q 45 तो यहाँ पे आपको लिख देना है 45 प्लस T Q S देख लेते हैं T Q S यह तो हमें ग्याद करना है तो इसको जियों किते हैं कौण T Q S प्लस कौण Q S T कितना है Q S T है 75 तो यहाँ पे लिख देना है 75 अंस वराबर कितना हो जाएगा 180 यहाँ पे कौण T Q S जो है इसको जियों काते हूं इन दोनों को आपक्छांता रिस्तरप कर देते हैं तो 180 माइनस 45 माइनस 75 तो कौण T Q S जो है इन दोनों का पहले यह माइनस माइनस की जोड़ देते हैं तो 5 उपाँच 10 का सुन हाँ से लाई 1, 4, 7, 4, 11, 12, 120 तो अब यह कैंसल आउट हो जाएंगे तो बच जाएगा 60 अंस तो यह जो अभी श्ट कौण है आपको दिख रहा होगा यह आपका आजाएगा 60 यही आपका अंसर हो जाएगा तो यह जो आपको मिला है यह मिला है 60 तो इस तरीके से आपको सॉल्व कर लेना है बहुत ही सिंपिल कॉश्चन है और आप इस तरीके से करते चलिए जिन बच्चों ने पूरे वीडियो नहीं देखे हैं वो चैनल की प्लेइलिस्ट में जा सकते हैं हमारे चैनल का नाम फिरी उनलाइन कोचिंग है तो वहाँ से जा कि आप देख सकते हैं और अपने समय को भी बचा सकते हैं कोचिंग जाने का जो समय है वो भी बच सकता है आपका और आप अपनी महनत अच्छे से कर दे रही थैंक यू